Hello guys, good evening and welcome back to my channel. आज फ्यूचर में मैं इंडेक्स के ऊपर एक strategy बिल्डअप कर रहा हूँ। काफ़ी दिनों से बिल्डअप कर रहा हूँ एक्चुअली। मुझे एक्चुअली समझ नहीं आ रहा है कि आ, कैसे इसको आ, थोड़ा बहुत फिल्टराइजेशन करे, क्योंकि इसका strategy बहुत कॉम्प्लिकेशन नहीं है, बहुत इजी है। अगर प्रॉब्लम यह है कि सब बाइंग साइन में बाइंग और सेलिंग जो अपॉर्चुनिटी मिल रहा है उसमें सक्सेस रेशियो अच्छा सा मिल रहा है, मगर कभी-कभी कहीं पे भी थोड़ा बहुत दिक्कत आ रहा है। तो strategy बहुत सिंपल है। ये DEMA AND TEMA का दो एक्चुअली कॉम्बिनेशन है। मैं दिखा देता हूँ। ये जो कोड है ये DEMA 34 है एंड TEMA 34 है। That means double exponential moving average and triple exponential moving average. ये दो 34 वैल्यू के ऊपर क्रॉस ओवर है। जय जय जहाँ पर एक्चुअली क्रॉसिंग हो रहा है, नेगेटिव क्रॉसिंग हो रहा है, तो उसमें मैं रेड मार्किंग हुआ है एंड पॉजिटिव क्रॉसिंग हुआ है तो उसमें ब्लू वाला मार्किंग हुआ है। इसका जो कोड है ये कोड मैं आ, दे दूंगा आपको। ये मेरे डेवलप वाला कोड है, क्योंकि ट्रेडिंग व्यू में ज़्यादा से ज़्यादा दो इंडिकेटर ऐड कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं है। तो उसको एग्जैक्ट करने के लिए जो ट्रेड मैं ले, आ, लेने के सोच रहा हूँ क्रॉस ओवर में, उसको एग्जैक्ट करने के लिए मुझे कुछ रिलेटेड, रिलेटिवली कुछ इंडिकेटर पुश करना होगा जिसमें से हम थोड़ा बहुत ट्रेड फिल्टराइजेशन करें। क्योंकि आ, मैं थोड़ा बहुत दिखा देता हूँ ट्रेड में क्या हो रहा है। अभी यहाँ पर बाई सिग्नल दिखाया, ओके, तो इसमें प्राइस दिखा, प्राइस है ऑलमोस्ट मान के चलिए forty five nine thirty one and इसका अगर मैं हाई पकड़ के चलूँ तो ये लगभग forty six zero six one, that means बहुत ज़्यादा एक बेनिफिट दिया है। एक वन मिनट का टाइम, टाइम फ्रेम का चार्ट है। ये मान के चलिए कि वन मिनट टाइम फ्रेम के लिए ये जो 120 पॉइंट मेरे ख्याल से काफ़ी है, मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा है। अगर आप ऑफ, इसको देख के भी ऑप्शन ट्रेड अगर आप करोगे तो मेरे ख्याल से आपको एक हेल्दी प्रॉफिट मिल जाएगा। मेरे ख्याल से 50-60 पॉइंट तो मेरे ख्याल से एनफ है। उसके बाद ये भी अगर आप देखोगे तो इसका जो क्रॉस ओवर का जो आ, प्राइस था ऑलमोस्ट forty five nine seventy six and उसका जो लो बना है वो फोर्टी फाइव सेवन सेवेंटी, तो काफ़ी ज़्यादा हो गया। इसके बाद भी आप देख सकते हो कि यह यहाँ पर क्रॉस ओवर आया, बाइंग क्रॉस ओवर, जिसमें forty five three eight forty eight का क्रॉस ओवर हुआ है एंड इसका जो हाई मान के चलो यहाँ पर अगर हाई तो बहुत ज़्यादा होगा। ये वाला हाई अगर पकड़ के चले तो nine eight forty five nine eighty के आसपास। यहाँ पे भी सेल में भी नीचे आया है। तो कभी-कभी यहाँ पर अगर <clears throat> जो जहाँ पर एक्चुअली ग्लीच आ रहा है तो ग्लिच कहाँ पर आ रहा है कि 4600 के आसपास मुझे बाई मिल रहा है एंड 4651 के अच्छा दैट मीन्स 50 पॉइंट का एक आपको अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। उसके बाद सेल कहाँ पर आ रहा है, देखिए सेल आ रहा है यहाँ पर। तो इसको अगर स्टॉप लॉस में अगर कवर अप करे वही वही क्रॉस ओवर में तो नियर अबाउट 120 पॉइंट्स के ऊपर आपका स्टॉप लॉस आ रहा है। उसके बाद फिर से अगर आप सेल करोगे यहाँ पर तो 45,978 एंड नीचे आप अगर देखोगे तो 45,860 100 पॉइंट का बेनिफिट आ गया। तो थोड़ा बहुत ग्लिच आ रहा है थोड़ा बहुत मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा कि आ, सभी जो क्रॉस ओवर उसमें ट्रेड अच्छा है। ए फोर्टी फाइव नाइन हंड्रेड उसके बाद आ, अगर सेल का स्टॉप लॉस अगर हीट हुआ है तो इस क्लोजिंग पे तो नाइन सिक्सटी सेवन उसके बाद फिर से आप अगर रिवर्स पोजीशन आप लोगे तो उसके बाद टिल नाउ एक प्रॉफिट आ रहा है। तो इसको मैं अभी तक डेवलप डेवलपिंग मूड में है कि इसके ऊपर सीसीआई और आरएसआई के ऊपर कोई strategy अगर मैं अप्लाई करूँ तो थोड़ा बहुत फिल्टराइजेशन हो सकता है। तो एक तो प्रॉफिट रेशियो अच्छा है, मेरे ख्याल से ये काफ़ी है, स्टॉप लॉस एकदम से नील तो नहीं होगा, थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा मार्केट में। तो ये वीडियो करने का यही है कि इसके ऊपर आप अगर कोई फिल्टराइजेशन करने का कोई प्लानिंग सोच रहे हो तो मुझे थोड़ा बहुत हेल्प आप कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मुझे कॉम्प्लिकेशन लग रहा है अगर मैं फिल्टराइजेशन करूँ। तो फिल्टराइजेशन करने के लिए मैं सीसीआई के ऊपर एक कोडिंग करा हूँ एंड आरएसआई के ऊपर भी चेक करूँगा, स्टॉच के ऊपर भी चेक करूँगा। इसको थोड़ा बहुत ये जो ग्लीच है, ये ग्लीच मुझे थोड़ा क्लियर करना है, थोड़ा अगर स्टॉप लॉस थोड़ा मुझे सेव करना है तो वो शायद बेहतर होगा। एंड इसका स्टॉप लॉस कहाँ रहेगा, ये अगर आ, बहुत सारे ट्रेडर का एक क्वेश्चन हो सकता है कि जहाँ पर भी आपका शॉर्ट हो रहा है उसका जो लास्ट हाई है उसको आप पकड़ के चलिए। मेरे ख्याल से ज़्यादा तक ज़्यादा स्टॉप लॉस नहीं हिट हो रहा है, अगर आप लोअर वाला स्टॉप लॉस ले सकते हो, नहीं तो cross over, next cross over में जब भी क्रॉस ओवर होता है वहाँ पर भी आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो आ, और एग्जिट कर सकते हो। और मेरे ख्याल से एग्जिट के लिए कोई परसेंटेज मत करिए। बैंक निफ्टी इंडेक्स के ऊपर मैं ज़्यादा तक ज़्यादा ये strategy देख रहा हूँ और इंडेक्स के ऊपर strategy ये डेवलप कर रहा हूँ, तो इसमें आपको प्रॉफिट एक फिक्स्ड पॉइंट के ऊपर परसेंटेज मत करिए, पॉइंट के ऊपर करिए, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा कि 50-60 पॉइंट्स बैंक निफ्टी अगर मूव देता है उसके ऊपर आप प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए। मेरे ख्याल से 50-60 पॉइंट्स बैंक अगर मूव कर रहा है उसका जो ऑप्शन है, जो इन द मनी ऑप्शन है, वो आपको ज़्यादा मेरे ख्याल से एक स्पाइक देगा, मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा स्पाइक देगा, वो भी मैंने क्रॉस चेक कर लिया। तो एक बार आप ट्रायल कर सकते हो, अगर कोई भी एंड पे आपको लगा कि इसको थोड़ा बहुत फिल्टराइजेशन करने के लिए और कोई इंडिकेटर की हेल्प से और कोई moving average की हेल्प से मैं इम्प्लीमेंटेशन कर सकता हूँ, तो मुझे थोड़ा बहुत कमेंट कर करके वो थोड़ा बहुत मुझे डिस्कस और मुझे हेल्प कर सकते हो। थोड़ा बहुत मैं भी जानना चाहता हूँ कि इसके ऊपर फिल्टराइजेशन कैसे करें, मगर मैं अगर देखूँ तो मैं इसका बैकफिलिंग का लिए ट्राई कर रहा हूँ कि बहुत सारे डाटा मैं गैदर करके शायद पाँच दस दिन का इंटरडे डाटा बैकअप एक बार मैं बैक टेस्टिंग में ट्राई कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर ग्लीच है, ये प्रैक्टिकल बात है, मैं कोई strategy हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोलूँगा। यहाँ पर देखिए प्रैक्टिकली ग्लीच है, बहुत सारे पोजीशन हो जाएगा, दिक्कत वाली बात है, बहुत सारे पोजीशन हो जाएगा। ये पोजीशन लिया, एग्जिट किया, फिर से पोजीशन लिया एंड बूम रन दिया। ठीक है, मैं मानता हूँ कि जो स्टॉप लॉस में हीट हुआ उसके ऊपर आप जो आपको जो मिल रहा है वो सफिशियंट है, मगर ये जो स्टॉप, ये जो जहाँ पर सेल दिखा रहा है उसके ऊपर जाओ, जहाँ पर आपको क्रॉसओवर है उसका भी अगर आप परसेंटेज मांगोगे तो मेरे ख्याल से बहुत कम है, आपको डे एंड में प्रॉफिट मिल जाएगा, क्योंकि जो क्रॉसओवर दिखा रहा है उससे हिसाब से आपको मेरे ख्याल से प्रॉफिट बहुत ज़्यादा मिल जाएगा। मगर जो ग्लीच है ना, दो तीन मिनट में आपका स्टॉप लॉस अगर हिट हो जाए, ये वाला ग्लीच मुझे थोड़ा बहुत तंग कर रहा है, तो इसको मुझे थोड़ा बहुत रेक्टिफाई करना है। That's all for the day and कोई भी अगर इसके ऊपर सजेशन है तो नीचे कमेंट करके आप बोल सकते हो। That's all for the day and thank you for watching this video. Bye bye.